तो नंडी जी ने माता से पूछा प्रभू ने ऐसा क्यूं किया तब माता ने कहा कार्तिके उनके पुत्र होने के साथ साथ उनके गुरू भी है ये तब की बात है जब ब्रामदेव प्रभू महादेव से मिलने कैलाश जा रहे थे तब उन्होंने कार्तिके का प्रणाम भी न नहीं है इसलिए आज से स्विष्टी की देखभाल मैं करूंगा तब महादेव ने श्री कार्टिके को गुरू मानकर उनसे प्रनफ शब्द का गूर रहे से घ्यात किया था तब भगवान मोलेनाथ ने भगवान कार्टिके को सुब्रमन्यम और माताने स्वामिनाथा नवीन नाम दिया था और तब से भगवान कार्टिके महादेव के पुत्र के साथ उनके गुरू भी है